अथो पृच्छामि संसिद्धिं योगिनां परं गुरुं पुरुषस्येह यत्कार्यं म्रियमाणस्य सर्वथा। श्रील परीक्षित महाराज जी, इनके जानकारी हो गया कि थोड़े ही दिन बाकी है, इसके बाद शरीर छूटना है। गुरु जी परमहंस गुरु सुखदेव गोस्वामी जी का पास ये प्रश्न रखे थे। ये ऐसा एक सवाल है जो सवाल का कोई जोड़ी नहीं है, अनपैरेलल, आश्चर्य। कल थोड़ा उठाया था बात को, व्याख्या नहीं किए थे। समग्र मानव जाति का तरफ से ये प्रश्न क्यों नहीं आते? That is our question. हमारा प्रश्न है कि सारे जो मानव समाज है, सारे मानव समाज का समाज का तरफ से क्यों ये प्रश्न नहीं पैदा हो रहा है? क्या कारण है? परीक्षित महाराज का नाम का बारे में और वैशिष्ट्य के बारे में भी महाराज बोला, सेकंड टाइम आप जब बोलोगे थोड़ा व्याख्या करोगे। परीक्षित ये नाम का व्याख्या ही ये है, परीक्षित मतलब परीक्षितो, टेस्टेड, परीक्षा हो गया जिसका। दुनियादारी का कोई चीज में कोई लगन नहीं है, भले ही पूरा पृथ्वी उसका शासन मान रहा है। ये भी एक चमत्कार चीज है, कभी समय मिले तो व्याख्या करें क्या कारण था। पृथु महाराज, अम्बरीश महाराज से लेकर जितना सारे बड़े बड़े भागवत भक्तों, जनकराज, इनकी कथा क्यों सारा दुनिया मानते हैं? और हमारा घर में एक बच्चा है और बीवी तो है ही है, हम है, तीनों में एक दूसरे का बात मानते नहीं। लेकिन ये परीक्षित महाराज के बाद तमाम दुनिया मानते हैं। यहाँ से कोई भी आदेश पालन करे, सब सावधान हो जाएगा आदेश पालन करने के लिए। ये परीक्षित महाराज, ये नाम ही ऐसा है, परीक्षित और टेस्टेड, परीक्षा जिसका हो गया। और एक व्याख्या होता है, वो जिन्होंने मातृगर्भ में रहते हुए परीक्षा करते रहे कि यही कि वो है जिसको हम ढूंढ रहा था, यही है। हाँ, परीक्षित महाराज जब गर्भ में, तो उत्तरा का गर्भ में जब कृष्ण भगवान को देखे कैसे कैसे रक्षा कर रहा था, जल के खाक को कहते ऐसे रक्षा किए।
गदा लेके लिखा हुआ है। उसके बाद जन्म होने के बाद, पैदा होने का बाद परीक्षा करते रहे कि ये की वही है जिसको हम देखा था पहले। ये एक माने होता है। दूसरा एक है बड़ा बड़ा संत महात्मा सब बताते हैं, जिनका परीक्षा हो चुका है। मतलब उसका विषयों से लगन हट गया है, आज संत महात्मा साधुओं के चरण में लगन लग गया है। तो यही भगवत कथा सुनने का लायक है। भगवत कथा अगर किसी का सामने बोला जाए तो वही परीक्षित ही है। परीक्षित जैसा श्रोता दुनिया में नहीं मिला। इसका बारे में सुंदर श्लोक है। अपूर्व सब चर्चा करेंगे कभी, समय हो। बोले, आश्चर्य बात है। भगवान का कथा कीर्तन हो रहा है, परीक्षित महाराज डूबे हुए हैं। परीक्षित महाराज ने कोई साधारण प्रश्न नहीं किए। देखो, हर आदमी को मरना तो है सात दिन का अंदर ही। सात दिन का मंदा मंदा नहीं। यहाँ तो परीक्षित महाराज का दर्शन है, सात दिन का अंदर सब लग गया। तो आप क्या सात दिन का अंदर नहीं मरोगे? या तो शनिचर को मरोगे, सोमवार को मरोगे, रविवार, मंगलवार, बुधवार, कभी तो within seven days will have to die. सात दिन का अंदर ही तो मरोगे, और क्या? तो ये सात दिन कौन कौन सी दिन अब मरोगे, यह तो कोई पता नहीं। तो आपका अंदर में भी ये प्रश्न होना चाहिए, जब हर हालत में ये पक्का है कि हम मरेंगे ज़रूर, तो ये जब पक्का हो गया तो क्यों नहीं हमारा अंदर में इसका सुझाव, सलूशन निकालने का कोई इच्छा क्यों नहीं आ रहा है? सलूशन क्या है? वो तो भगवान श्री कृष्ण दसम स्कंद में हम तो बता दिया, मई भक्ति ही भूतानाम अमृतत्वाय कल्पते। मेरा ऊपर जो भक्ति करे, मेरे को जो भक्ति करे, उसको ही अमृत मिले। और भक्ति क्या चीज़ है, इसका डेफिनेशन भी थोड़ा हम व्याख्या नहीं करेंगे, समय थोड़े ही हैं। भक्ति किसको बोला जाता है, धर्म क्या है, इसका बारे में बहुत सारे तरह तरह का विचार उपस्थित किया जाता है। लेकिन हमारा भागवत में सुंदर बताया है, सवै पुंसाम परो धर्मो यतो भक्ति रथखजे अहितुके अप्रतिहता ययात्मा सुप्रसीदति।
बड़ा सुंदर इसका लंबा चौड़ा व्याख्या होना चाहिए, लेकिन दो शब्दों में कह दें। जो सुंदर बताया, सौ बोई पुंसाम, निश्चित करके जान लो, यही सब जीवात्माओं के लिए सौ वही पुंसाम परो धर्मो। धर्म तो बहुत किस्म का होता है। देहो धर्म, मनोधर्म, समाज धर्म, वेद धर्म, बहुत सारे होता है। लेकिन इनमें से परो धर्म क्या है? भागवत का महिमा से जब गोकर्ण जी टूटे हुए पिताजी, टूटे हुए दिल, और प्रश्न कर रहे, बचाओ हमको, बेटा हमको बचाओ। ममोद्धरो जगत निधे, दया निधे, हमको बचाओ, हम तो गया। और संसार में हमारा लगन लग गया और हम जल के खा गए। हमारा कोई समाधान नहीं निकलता है, क्या करें? कोई भी संसारी आदमी वास्तव सुखी नहीं है। सुख का मुताबिक, सुख का कोई छाया है। लगता है कि हम सुखी हैं, लेकिन ये सुख का पीछे कितना गहरा दुख की विचार है, ये साधारण आदमी नहीं जानते। भक्ति सिद्धांत तो सरस्वती गोस्वामी ठाकुर प्रभुपाद बार बार कहते थे, जो लोग तागी त्यागी महात्मा बन गया है पहले कान खोल कर सुन लो। तुम लोग संसारी आदमियों का पास कथा कीर्तन करने के लिए जाओगे, इनके हवेली में रहोगे, फल फूल तुमको देगा, मिठाई, लेकिन सावधान रहना। ये संसारी आदमी का संसार देख के तुम्हारा अंदर में का इच्छा ना पैदा होए। सिला सरस्वती ठाकुर बताए, वो तो साधु है, तुमको साधु है ना तुम? तुमको ये विचार करना है, इसका बाहरी दृष्टि में जितना सुंदर रौनक संसार का एंजॉयमेंट है, इसका पीछे क्या दुख भरे नाले हैं, इसको विचार तुम्हारा अंदर में पल पल में होना चाहिए। अगर ये विचार छूट गया, तुमको भी इसका संसार देख के लगेगा हम भी संसार में चले जाए, हमारा अच्छा है, कितना सुंदर देखो। जैसे गोकर्ण जी का पिताजी बताए थे आत्मदेव जी, बार बार इसका प्रसंग पर कभी चर्चा होगा। सन्यासी ने बोले कि महाराज आप विचार बना लो, ठाकुर जी का भजन करो और इस संसार क्या होगा? नहीं, हमको संसार चाहिए, हमको पुत्र चाहिए, पुत, पुत्रम देही बलाद ओपी, जोर जबरदस्ती आपको पुत्र देना चाहिए, नहीं तो आपका सामने खुदकुशी करेंगे। अरे रुको रुको, महात्मा तो बड़ा दयालु होते, रुक लिया, रुक बोले नहीं तो आपका सामने हम खुदकुशी करेंगे, पानी में डुबकी लगा, हमारे रुको रुको। फिर उसका बाद समाधान दिया। लेकिन होनहार की खेल है, जो होना तो होगा ही, उसको कौन मिटा सकता है, इसका तकदीर में है दुख। लेकिन बाद में गोकर्ण जी जो उपदेश दिए हैं, उसका एक लाइन हम बता, बहुत चर्चा करने का समय नहीं है। धर्मम भजस्व सततम तेजलोक धर्मान। धर्मम भजस्व सततम तेजलोक धर्मान। सेवस्व साधु पुरुषान जही काम तृष्णा। बोले, पिताजी, सुनो मुझे तुम एक काम करो धर्मम भजस्व सततम तेजो लोक धर्माण। धर्माण बहुवचन यूज़ किया। यहाँ बहुवचन यूज़ किया। सुंदर। सेवस्व सदपुरुषाण जही काम तृष्णा। पहले बोला धर्मम भजस सततम। ये धर्म सततम माने कंटिन्यूअसली फॉर इन्फिनिटी पीरियड जीवात्मा का जो धर्म पालन करना है, वो क्या है? नित्य धर्म। नैमित्तिक धर्म, नित्य धर्म का बारे में हम चर्चा करेंगे। अगर कल समय हो तो इसी चर्चा को आगे बढ़ाते हुए चर्चा करेंगे। और भागवत से जो श्लोक बताएँ, सौ वही पुंसाम परो धर्मो यतो भक्ति रथक खजे अहेतु की अप्रतिहता जयात्मा सुप्रसिदति। बजे धर्म तो वो है, सब वही निश्चितमेव परो धर्म वही है, पुंसाम जितना सारे जीवात्माओं के लिए। कोई कोई उल्टा व्याख्या करते हैं, बोलते हैं पुंसाम मतलब पुरुषों के लिए धर्म बताया गया, स्त्रियों के लिए तो धर्म नहीं। लेकिन ये पुंसाम ये शब्द इसके लिए व्यवहार नहीं किया। पुंसाम ये शब्दों का क्या माने रखता है? हमारा पूर्वजों ने सुंदर व्याख्या किए। पुंसाम का मतलब पूरे पूरे देहे वसती इति पुंस। पूर्व मतलब ये देहोरूपी जो पूर है, इसका अंदर में जो जीवात्मा, आत्मा रहते हैं, जिसका बारे में थोड़ा देर पहले बताया था, ये देहोरूपी मंदिर में इधर सिंहासन में भगवान बैठे हैं, आत्मा बैठे हैं। ये जो जीवात्मा एवं परमात्मा एक दूसरे को छोड़ते नहीं उपनिषद का विचार है। अभी इतना लंबा चौड़ा करेंगे नहीं व्याख्या। सुंदर बात यह है कि ये जो आपका सुंदर शरीर है, दो आँखें हैं, ऐ देखो नौ गेट हैं, विचार करके देख लेना, नौ गेट। आपका शरीर जब निकलेंगे, ये नौ गेट के अंदर किसी भी एक गेट से आत्मा निकल जाए, माइंड इट. या तो कान से, या तो आँखों से, नाक से, मुख से, या जब भी जगह है, छिद्र है जहाँ उसे निकालेंगे। छह गेट, नौ गेट है। नवद्वीपे ये नव नौटा, नौ जो हाँ नवद्वार, ये द्वार संपन्न ये शरीर है। इसका अंदर में भगवान बैठे हुए हैं। और जीवात्मा तो है, अहंकारी है। इसका बारे में बात में अब बात यह है, पूरे अर्थात देहे बसती इति पुंसम, अर्थात स्त्री पुरुष ये बात नहीं हुआ। मतलब देहोधारी जीव का अंदर जो जीवात्मा रहते हैं उसका सब कोई का बारे में एक बात बता, जीवात्मा हो गया। तो सौ वही निश्चितमेव पुंसाम, ये जीवों के लिए धर्म है। जयात्मा सुप्रसीदति, प्रसन्नता आपका आता है। सुंदर सा मलाई रबड़ी खा लिया, शादी में भंडारा खा लिया, बड़ा प्रसन्न हुआ रात का लिए, सुबह में रोना आ गया, कुछ घटना हो गया। तो ये सब प्रसन्नता का बारे में हम चर्चा नहीं की। ये प्रसन्नता भागवत में जो बोला गया, यह प्रसन्नता परमानेंट, अनंत काल के लिए प्रसन्नता ये आपका आत्मा का साथ रह जाएगा। सिर्फ अभी उसका ऊपर एक पर्दा है। संत महात्मा का काम ये है, ये पर्दा को हटा देना। संत महात्मा का काम ये है, काल भी थोड़ा उठाया था, जे क्या करता है संत महात्मा, बोले प्रवचनों के द्वारा इनके माया का पर्दा हटा देता है, यही इनका काम है। आ उसके बाद ही आपका स्वरूप का उद्बोधन हो जाता है, उसका नित्य कर्तव्य क्या है, भगवान का भक्ति करना, ये सामने आ जाता है। और ये सामने जब आ जाए उसका कोई चिंता नहीं है, बस अपराध ना करे तो सामने ही गाड़ी चलते रहेगा, अंतिम में गलत वृंदावन में पहुंच जाए। जो भी ब्रजवासी लोग कीर्तन करते हैं, गोलोक बहुत दूर है, बड़ी दूर नगरी हैं, ये जो कीर्तन करते हैं गोकुल नगरी, लेकिन दूर होते हुए ही आपका सामने आ जाएगा। गोलोक ब्रजवासी लोग सुंदर गाते हैं, बड़ी दूर नागरी गोकुल नागरी गोकुल नागरी, बहुत सुंदर गाते हैं ब्रजवासी लोग। लेकिन ये गोकुल नगरी सचमुच दूर है, लेकिन संत महात्मा की कृपा हो जाए तो एकदम नजदीक, बहुत दूर नहीं है, पहुंच जाओगे। लेकिन ये जो व्याख्या है भागवत का, निश्चित रूप में वो भगवत धर्म है, नित्य धर्म है। सौ वही पुंसाम परो धर्म यतो भक्ति अधोक्षजे, अधोक्षज भगवान का भगवान को सेवा करे। ये अधक्ष जो भगवान, अधक्ष जो शब्दों का भी व्याख्या है, बाद में करेंगे काल। इनके सेवा करते करते वो एकदम आनंदित, आनंद में डूब जाए। और नित्य सेवा, ये कोई सेवा अगर मिले, महाराज जी बताए जे ये इसमें क्लांति होने का कोई संभावना नहीं। आप सब इधर ये जगत में सेवा करने से थोड़ा रेस्ट लेना पड़ता है। अब हमारा दो घंटा रसोई किया, एक घंटा तो विश्राम होना चाहिए। लेकिन वो जगत ऐसा है, ये आपका ये विचार में नहीं आएगा। वो जगत ऐसा है, वहाँ विश्राम लेने का कोई इच्छा ही नहीं पैदा होगा। वहाँ स्पॉन्टेनियसली हृदय से स्वतः प्रवृत्त होकर सेवा करने का जो वृत्ति है, वो मिटेंगे नहीं। वो चलते रहे। जैसे गोपियों का सामने से बाहरी दृष्टि में कृष्ण चले गए मथुरा, लेकिन सेवा लेकिन बंद नहीं है, सेवा चलते रहते हैं। वो सब बहुत सारे ऊँचा विचार है। तो सब वही पुंसम परोधर्म यतो भक्ति रधोक्षजे वो भी अहेतुकी होना चाहिए। कोई ऐसा कंडीशन लगा दिया, राम जी हमको ये पैसा दें, ऐसा कर दें तो हम ठाकुर जी का भजन करेंगे, ये कोई भक्ति नहीं हुआ, वास्तव। अहेतुकी अप्रतिहता, अहेतुकी है, ये अहेतुकी है अप्रतिहता है। अहेतुकी है अप्रतिहता है। अहेतुकी किसको बोलता है? भले अहेतुकी छोटो कर दे, छोटा। अहेतुकी बोलता है कि जिसको कोई कारण कंडीशन नहीं है। अप्रतिहता मतलब जिसमें कोई रोक टोक टिकेगा नहीं। अहेतुकी मतलब जिसमें कोई कंडीशन आपका नहीं रहेगा। अप्रतिहता मतलब आपका कोई रोक टोक टिकेगा नहीं। जैसे एक उदाहरण दे दे, गंगा जी बहती हुई आ रही है कहाँ से? गंगोत्री से। आप अगर गए हो तो उधर पता है कैसे ठोकर खाते खाते गंगा जी ऐसे ऐसे लहराते हैं। लेकिन कोई भी उसका बधाए आपको गंगा जाते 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 सागर में, सागर का साथ संगम, वो सागर में जाने से उसका आनंद है। ऐसे जीवात्मा जो है भक्ति करते करते भगवान का पास पहुँच जाए तो अमृत का सागर में जाए तो उसका आनंद है, नहीं तो कोई आनंद नहीं है। बिल्कुल कष्ट ही कष्ट है, बाद में पता चलेगा ये सब। तो ये जो हमने बताए कि देखो, और एक बात महाराज जी बताए, आठ साल से अस्सी साल तक एकादशी का नियम है। इसका मतलब ये समझ लो मत, अस्सी साल का बाद एकादशी माना है, ऐसा नहीं। महाराज जी काल भी बताए, आज भी बताए, अस्सी साल का बाद भी एकादशी चलना चाहिए। अगर समर्थ नहीं है तो वो है, अगर कोई एकादशी उसका लिए संभव नहीं है, तबीयत एकदम टूट गया, उसको जीना मुश्किल है, तब चलेगा। हमारा गुरुजी 102 साल सा ऊपर तब भी एकादशी की। तो एक साल आठ आठ साल से अस्सी साल का अंदर एकादशी है, इसका मतलब इन्हें इक्यासी हो, इक्यासी साल हो जाए तो एकादशी छोड़ दो, ये नहीं नहीं। इसका माने ये है कि अगर असमर्थ है, एकदम मर रहा है, तो उसका लिए कोई बाधा नहीं, लेकिन शरीर ठीक है तो एकादशी ज़िंदगी भर चले। कि जो एकादशी जैसा व्रत है, वह हमारा हरिभक्ति विलास में लिखा है, सर्वव्रत शिरोमणि एकादशी। एकादशी का ऊपर कोई व्रत नहीं है। एकादशी इतना प्रिय व्रत है भगवान का, एकादशी पालन करो तो आपको भक्ति ज़रूर मिलेगी, लेकिन सही ढंग से करना चाहिए। उसका भी बहुत नियम है, अब ये बताने का टाइम नहीं है। जो भी है, अभी गोकर्ण जी जो पिताजी को संदेश दिए हैं, उपदेश दिए, एक एक लाइन हम बता रहे हैं कि धर्मम भजस्व सततम तेजो लोक धर्मान। जितना सारे धर्म का नाम पे चल रहा है, देहो धर्म, मनो धर्म, समाज धर्म, लौकिक जितना सारे धर्म कर्म का बारे में समाज का रोक टोक है, सारे छोड़ दो। एक चीज़ करने से आपका कोई आपका बाधा नहीं रहेगा। वो क्या है? धर्मम भजस्व। वो धर्मम क्या है? भागवत धर्म। उसको ही आत्मधर्म बोला जाता है, उसको ही भागवत धर्म बोला गया। ये पालन करने से आपका कोई समस्या नहीं होगा। क्यों? आप अगर बोलो देखिए, ये हम अगर ये कर्तव्यों का ना पालन किया तो हमारा दोष लगेगा। नहीं, कोई दोष नहीं आपको स्पर्श करेगा, क्योंकि अनंत ब्रह्मांड भगवान का अंदर ही विराजमान है। इसलिए भाग, भागवत में सुंदर बताया, नारद जी सुंदर बताए भागवत में, यथा तरोर्मूल निषेचनेन तिप्पंति तत्स्कंद भुजोपशाखा प्राणोपहारस्य यथेन्द्रियानि तस्यैव अर्हणम अच्युतेजा। বলছেন যথা তরণমূল নিষেচনেন তিপ্পন্তি তৎস্কন্দ ভুজোপশাখা প্রাণোপহারস্য যথেন্দ্রিয়াণি তথৈব সর্ব অর্হনম অচ্যুতেজা।
अच्युतो भगवान श्री कृष्ण परात्पर अखिलेश्वर भगवान का पूजन करना, सेवा करना, ये कैसा है? जैसे एक वृक्ष का जड़ में ही आप पानी डालते हो। कोई मूर्ख ऐसा नहीं है कि ऊपर उठ के सीढ़ी लगा के पत्ता फत्ता पे सब पानी दे के नीचे आए। कभी नहीं करता। जड़ में पानी दे दे तो अपने आप पहुँच जाए। तो इसलिए भगवान श्री कृष्ण का चरण में भक्ति करो तो इसमें जितना सारे भगवान से आए हुए जितना सारे देव देवियाँ हैं, भगवान श्री कृष्ण तो गीता में खुल्ला खुल्ला बता दिया। जो देव देवियों का पूजन करे अविधि पूर्वकम ये मेरा ही अर्चन करते हैं, लेकिन अविधि पूर्वक ये विधि नहीं है, उल्टा कर रहे हैं। हैं? सर्वधर्माणाम परित्यज्य माम एकम शरणम भज अहम त्यम सर्व पापीभ्यो मोक्षयिष्यामि माँ सुचो। दुख करने का कोई चिंता नहीं, भगवान का तरफ़ से कमिटमेंट है, प्रॉमिस है। आपका समाज में कोई दोस्त दूसरे दोस्त को, एक दोस्त दूसरे को प्रतिज्ञा कर दिया तेरे लिए करेंगे, लेकिन वो टूट गया, वो अपना प्रतिज्ञा का पालन नहीं किए। समाज में ऐसा अक्सर देखा जाता है, प्रतिज्ञा के तेरे को देंगे जरूर, हम तेरे लिए करेंगे, लेकिन किया नहीं। लेकिन भगवान का और भगवान का भक्तों का प्रतिज्ञा कभी नहीं टूटता है, ये जान लो। भगवान श्री कृष्ण गीता में खुल्लम खुल्ला प्रतिजानी ही कुंते हो, हमारा भक्त कभी विनाश नहीं होता हमारा भक्तों का, और हम रक्षा करते ही रहेंगे। और एक सिद्धांत की बात यह है, और एक सिद्धांत की बात यह है, और एक और एक सिद्धांत की बात यह है, अगर शुद्ध भक्तों का साथ किसी का संबंध हो गया तो ये जान लो किसी भी हालत से वो बिगड़ गया, संबंध हो गया तो शुद्ध भक्तों के साथ इस जन्म में नहीं तो पर जन्म में किसी भी हालत से उसको निकल करके ही छोड़ेंगे। ये सिद्धांत की बात है। लेकिन इसके लिए आप इस जन्म खराब कर दोगे, अपराध करोगे, पाप करोगे, ये भी ठीक नहीं है। बुद्धिमान व्यक्ति वो है कि एक golden opportunities, golden opportunity comes once in a life. एक जन्म में सुवर्ण सुजोग एक बार आता है, बार बार नहीं आता। ये सुजोग मिला तो इसमें आप इसको यूज करो, काम में लगाओ, तो आप सक्सेसफुल जरूर हो जाओगे। आप आगे आपका विचार है, आपका चिंतन है, ये तो हमारा विनती है, जोर जबरदस्ती तो नहीं कर सकता।
यहाँ का जितना सारे भक्त लोग हैं या भक्तों होने वाला है, कोई भी है, एकादशी का दिन ज़रूर, हमारा तो इच्छा है रोज बोलना, रोज तो आएगा नहीं। कम से कम इतवार और एकादशी का दिन या राधाष्टमी, जन्माष्टमी, किसी भी ये इधर आके सम्मिलित रूप में कीर्तन करो और थोड़ा प्रसाद बंटवारा करो, सब कोई का मंगल होगा ही होगा। ये हमारा इच्छा है वैष्णवों का। आगे आपका इच्छा आगे नहीं बढ़ाते हुए बस का विश्राम दे, क्योंकि ज़्यादा बोले तो हजम करना भी चाहिए, समझ में नहीं आया तो क्या वो। वांछा कल्पतरुवश्य के पास सिंधु पतितानंग पावने वैष्णव्यो नमो नमः।